Hello everyone and welcome to my YouTube channel mind mapping G K. So guys, आज के वीडियो में हम जनरल साइंस के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ेंगे। जो भी क्वेश्चंस हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे वो प्रीवियस एग्जाम्स में पूछे गए क्वेश्चंस हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं, जनरल Science GK को हम पांच वीडियोस के अंदर कंप्लीट करने वाले हैं। ये पार्ट वन वीडियो है जनरल साइंस का। हम डेली बेसिस पर वीडियो अपलोड करेंगे और हर वीडियो में ट्वेंटी क्वेश्चन होंगे और साथ में उन क्वेश्चन का रिवीजन भी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो क्वेश्चन नंबर वन है हमारे पास, which device is used to measure very low temperature of objects. वो कौन सा डिवाइस होता है जिसकी मदद से हम वेरी लो टेम्परेचर को मेजर करते हैं? तो सही आंसर है इसका क्रायोमीटर, ऑप्शन ए। क्रायोमीटर एक ऐसा डिवाइस होता है जिसकी मदद से हम वेरी लो टेम्परेचर को मेजर करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which device is used to measure very high temperature of objects. तो अगर आपको एग्जाम में पूछा जाए कि वेरी हाई टेम्परेचर हम आ, किस डिवाइस से मेजर करते हैं, तो राइट आंसर है इसका पायरोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, what is the source of energy in sun and stars. Sun और सन और स्टार में जो एनर्जी प्रोड्यूस होता है वो कैसे होता है? तो राइट आंसर है इसका option C, both A and B. आपने ज़्यादातर जो आंसर पढ़ा होगा वो न्यूक्लियर फ्यूजन पढ़ा होगा। जो ये न्यूक्लियर फ्यूजन का प्रोसेस होता है उसमें हाइड्रोजन जो होता है वो हीलियम में कन्वर्ट होता है। तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा के पूछा गया है। एक्चुअल में जो conversion of hydrogen into helium होता है उसी प्रोसेस को न्यूक्लियर फ्यूजन फ्यूजन कहा जाता है। तो इसलिए इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी है, both A and B. So next question, what is the hearing range of human ear. Most important question है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि जो ह्यूमन ईयर की हेयरिंग रेंज है वो कितनी है। तो ह्यूमन ईयर का जो हेयरिंग रेंज है वो है ट्वेंटी हर्ट्ज से लेके ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज तक। So the right answer is option B. Human ear की सुनने की क्षमता जो है वो ट्वेंटी हर्ट्ज से लेकर ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज तक होती है। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, name the device which directly converts solar energy into electrical energy. वो कौन सा डिवाइस होता है जो सोलर एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है? तो सही आंसर है इसका option A, photovoltaic cell. Photovoltaic cell जो है वो सोलर एनर्जी को कन्वर्ट करता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, और फोटोवोल्टिक सेल को हम सोलर सेल भी बोलते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, what is the acceleration due to gravity at the centre of the earth. Most important question है और बहुत बार एग्जाम में रिपीट हो चुका है क्वेश्चन है।
So acceleration due to gravity जो सेंटर ऑफ the earth होता है वो जीरो होता है, और जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी होता है इसको हम स्मॉल जी से डिनोट करते हैं, और इसका जो फार्मूला होता है वो है G is equal to M one M two upon R square. ये आपने याद रखना है। और यहाँ पर जो कैपिटल जी है इसे हम बोलते हैं ग्रेविटेशनल कंस्टेंट। ये भी आपने एग्जाम याद रखना है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। आ, ये <clears throat> तीनों जो क्वेश्चन हैं ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, how many bones are present in human ear. So right answer है इसका ऑप्शन ए, सिक्स बोन्स। जो ह्यूमन ईयर होता है इसमें एक ईयर में थ्री बोन्स होते हैं और दूसरे ईयर में भी थ्री बोन्स होते हैं, तो टोटल सिक्स बोन्स होते हैं। तो एग्जाम में इन तीन बोन्स के नाम भी पूछे जा सकते हैं, तो आपको इनके नाम को का भी पता होना चाहिए। तो नंबर वन पे जो आती है बोन उसका नाम है मेलवस, दूसरे में इंसस और तीसरे में स्टेप्स। और स्टेप्स जो है ये स्मॉलेस्ट बोन है ह्यूमन बॉडी में, सबसे स्मॉलेस्ट बोन जो होती है वो स्टेप्स होती है, और ये हमारे एयर में होता है। सो गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, what is the S I unit of electromagnetic induction. Electromagnetic induction का एस आई यूनिट क्या है? तो राइट आंसर है इसका ऑप्शन ए, टेस्ला। और कभी कभार आपको एग्जाम में टेस्ला की जगह वेबर पर वेबर पर मीटर स्क्वायर भी दे सकते हैं ऑप्शन में, तो आपको ये भी याद रखना है। अगर टेस्ला होगा तो टेस्ला भी इसका है, अगर वेबर पर मीटर स्क्वायर होगा तो ये भी राइट आंसर है इसका। सो गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, atomic theory of matter was given by. तो राइट आंसर है इसका ऑप्शन ए, डेल्टन। डेल्टन एक साइंटिस्ट हैं जिन्होंने डेल्टन थ्योरी ऑफ मैटर को दिया था। सो गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, F E has twenty six protons in its nucleus, what are the number of electrons in F E two plus. So guys ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी बार एग्जाम में रिपीट भी हो चुका है, तो आपको इसका कंसेप्ट समझना है, ठीक है। सो गाइज अगर आपको कंसेप्ट समझ में आ गया तो क्वेश्चन चाहे किसी भी तरीके का पूछा गया हो, आप उस क्वेश्चन को इजीली सॉल्व कर पाओगे। <clears throat> तो क्वेश्चन ये कह रहा है कि F E has twenty six protons. तो फ्रेंड्स यहाँ पर बात हो रही है एफ ई की। एफ ई जो कि आयरन का सिंबल होता है, तो एफ ई के पास छब्बीस प्रोटॉन्स हैं। और आपको ये बात हमेशा याद रखनी है, कोई भी एलिमेंट उसमें जितने प्रोटॉन्स होंगे उतने ही इलेक्ट्रॉन भी होंगे। तो हमें ये पता लग गया कि इसमें छब्बीस इलेक्ट्रॉन होंगे, तो जितने प्रोटॉन होंगे वही उसका एटॉमिक नंबर भी होगा। तो हमें ये पता लग गया कि इसका जो एटॉमिक नंबर है जिसको हम कैपिटल Z से डिनोट करते हैं वो भी छब्बीस होगा। तो यहाँ क्लियर हो गया, जितने प्रोटॉन्स होंगे उतने उतने ही इसमें इलेक्ट्रॉन भी होंगे, और जितने प्रोटॉन होंगे वही उसका एटॉमिक नंबर होगा।
तो गाइस आगे क्वेश्चन में पूछा गया है what are the number of electron in F E two plus. यहाँ पूछा गया है कि एफ ई टू प्लस में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे। अगर वो हमें सिंपली एफ ई पूछता तो आंसर होता ट्वेंटी सिक्स, लेकिन पूछा गया है एफ ई टू प्लस। तो यहाँ पे आपने हमेशा एक बात याद रखनी है, अगर प्लस होगा तो मतलब इसमें इतनी डेफिशिएंसी है, तो आप क्या करोगे, जो छब्बीस है उसमें आपको दो सब्सट्रैक्ट करना होगा, मतलब छब्बीस से आपको दो माइनस करना है, तो कितना आ गया चौबीस इलेक्ट्रॉन। तो अगर यहाँ पर माइनस होता तो हम प्लस करते, छब्बीस प्लस टू तो हमारा आंसर होता है अट्ठाईस। तो यहाँ पर टू प्लस है, एफ ई टू प्लस है, तो इसलिए हमने दो माइनस कर दिया और चौबीस इलेक्ट्रॉन जो है वो हमारा राइट आंसर आ गया। सो गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, an atom of an element has atomic number seventeen and mass number thirty six, the number of neutron in its nucleus. तो जो राइट आंसर है इसका वो है नाइनटीन, ऑप्शन ए। और ये मैं आपको सॉल्व करके बताता हूँ, ये भी बहुत अच्छा कंसेप्ट है, एग्जाम में अक्सर पूछा गया है। यहाँ पर हमें एटॉमिक नंबर दे रखा है सेवनटीन, एटॉमिक नंबर को हम कैपिटल जेड से लिखते हैं और ये हमारे पास सेवनटीन गिवन है, और मास नंबर गिवन है हमारे पास थर्टी सिक्स। मास नंबर को हम कैपिटल एक्स से डिनोट करते हैं या कैपिटल एक्स से लिखते हैं, और ये है थर्टी सिक्स। मैंने आपको बताया था जो एटॉमिक नंबर होगा उसमें उतने ही प्रोटॉन होंगे, और प्रोटॉन कितने हुए इसमें सेवनटीन। और मैंने बताया था जितने प्रोटॉन होंगे उसमें इलेक्ट्रॉन भी सेम ही होंगे। तो गाइज यहाँ पर पूछा गया है कि टोटल नंबर ऑफ न्यूट्रॉन कितने हैं इसमें, तो इसके लिए हमारे पास एक फार्मूला है, neutron is equal to mass number, जिसको हम कैपिटल एक्स से डिनोट करते हैं, और उसमें उसमें से माइनस करना है हमने एटॉमिक नंबर जिसको हम कैपिटल जेड से डिनोट करते हैं। तो आ, हमारे पास जो मास नंबर है वो है थर्टी सिक्स और उसमें से हमें माइनस करना है एटॉमिक नंबर जो है सेवनटीन, तो हमारे पास टोटल नंबर ऑफ न्यूट्रॉन कितने हुए nineteen. So guys next question है हमारे पास, what effect will be on acceleration due to gravity if the radius of the earth is decreased. So the right answer is option A, increase. तो क्वेश्चन हमारा ये है कि जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है वो इंक्रीज हो जाएगा अगर अर्थ का रेडियस डिक्रीज करेंगे तो। तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का जो रिलेशन होता है वो है स्मॉल जी। तो यहाँ पे एक डेरिवेशन में आपको दिखाता हूँ, G is equal to capital G M one M two upon R square. तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है जिसको हम स्मॉल जी से लिखते हैं, ये इन्वर्सली प्रोपोर्शन किसके है, रेडियस के, रेडियस ऑफ the earth के। अगर रेडियस डिक्रीज करोगे तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी जो है वो इंक्रीज होगा, क्योंकि ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है।
So guys next question है हमारे पास, which device is used to measure radioactivity? Radio activity को मेजर करने के लिए हम किस डिवाइस को यूज करते हैं? तो सही आंसर है option B, Geiger Muller counter, जिसको हम जी एम काउंटर भी बोलते हैं। सो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में रिपीट हुआ है। और रेडियो एक्टिविटी का जो एस आई यूनिट है वो है बेकुरल, ये भी आपने याद रखना है। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, what is the height of geostationary satellite from the earth? The right answer is option C, both A and B. जो एग्जैक्ट हाइट है वो है thirty five thousand eight hundred kilometre, जो एग्जाम में कभी राउंड अप करके पूछ लेते हैं थर्टी सिक्स थाउजेंड किलोमीटर। तो इसलिए मैंने दोनों वैल्यूज लिख रखे हैं यहाँ पे, तो आपको दोनों वैल्यूज याद रखनी है। एग्जैक्ट वैल्यू है thirty five thousand eight hundred और राउंड अप वैल्यू है thirty six thousand kilometre. Next question is, what is the working principle of washing machine? Right answer is option C, centrifugation. Centrifugation जो है ये वर्किंग प्रिंसिपल होता है वॉशिंग मशीन का। Next question is, what is S I unit of torque? Torque का एस आई यूनिट क्या होता है? So the right answer is option A, newton metre. Newton metre जो है ये एस आई यूनिट होता है टॉर्क का। So the next question is, what is the purpose of choke in tubelight? Tubelight में जो हम चॉक यूज करते हैं इसका मेन पर्पस क्या होता है? So the right answer is option C, reduce current in circuit. Next question is, what is the S I unit of electrical conductivity? Electrical conductivity की जो एस आई यूनिट है वो क्या होता है? So right answer is option A, mho, और इसको हम सीमेंस से भी लिखते हैं। कभी कभी ऑप्शन में सीमेंस भी दिया गया होता है, तो आपको दोनों याद रखने हैं, मोहो भी और सीमेंस भी। अगर आपको एग्जाम में रेजिस्टेंस का एस आई यूनिट पूछा जाए तो आपका आंसर होगा ओम, और अगर आपसे पूछा जाए कि रेजिस्टिविटी की एस आई यूनिट क्या होती है तो आपका आंसर होगा ओम मीटर। ये आपने याद रखना है, दोनों क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं। So the next question is, who invented the battery? Battery का इन्वेंशन किसने किया था? So the right answer is Volta. Volta एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने बैटरी को इन्वेंट किया था। Next question is, what is the size of an atom? Atom का जो साइज है वो कितना होता है? So the right answer is option C, both A and B.
सो गाइज अगर हम बात करें मीटर में तो मीटर में होता है टेन की पावर माइनस टेन मीटर, और अगर हम बात करें सेंटीमीटर में तो सेंटीमीटर में होता है टेन की पावर माइनस एट सेंटीमीटर। ये एटम का साइज होता है, ये आपने याद रखना है। एग्जाम में ये भी पूछा जाता है कि एटम के अंदर क्या होता है, तो एटम के अंदर होता है प्रोटॉन भी होते हैं, इलेक्ट्रॉन भी होते हैं और न्यूट्रॉन भी होते हैं। और गाइज अगर आपसे पूछा जाए कि न्यूक्लियस के अंदर क्या होता है तो न्यूक्लियस के अंदर सिर्फ प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं, इलेक्ट्रॉन नहीं होता। ये आपने याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एग्जाम में अक्सर पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर वन है हमारे पास, name the scientist who discovered neutron. किस साइंटिस्ट ने न्यूट्रॉन की खोज करी थी? सही आंसर है ऑप्शन ए चैडविक। चैडविक जो साइंटिस्ट थे इन्होंने न्यूट्रॉन की खोज करी थी। गाइज यहाँ पर बात हुई है न्यूट्रॉन की, तो यहाँ पर मैं आपको एक कंसेप्ट समझाता हूँ कि जो एटम होता है इसके अंदर मेनली तीन चीजें होती हैं। एक तो होता है प्रोटॉन, दूसरा होता है इलेक्ट्रॉन और तीसरा होता है न्यूट्रॉन। न्यूट्रॉन जो कि हमारे क्वेश्चन में भी पूछा गया है। तो न्यूट्रॉन को चैडविक ने डिस्कवर किया था। और आपने एक बात याद रखनी है कि जो न्यूट्रॉन होता है इस पर कोई भी चार्ज नहीं होता। एग्जाम में एक क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि न्यूट्रॉन पर कौन सा चार्ज होता है, तो न्यूट्रॉन पर कोई भी चार्ज नहीं होता और इलेक्ट्रॉन पर माइनस का चार्ज होता है और प्रोटॉन पर प्लस का चार्ज होता है। प्रोटॉन पर प्लस का, इलेक्ट्रॉन पर माइनस का और न्यूट्रॉन पर कोई भी चार्ज नहीं होता। यहाँ पर आपको एक और मैं एडिशनल इंफॉर्मेशन देता हूँ। जो न्यूट्रॉन है इसका जो मास होता है के जी में वो होता है one point six seven into ten ten की power minus twenty seven K G. ये क्वेश्चन भी बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है और आपने ये भी याद रखना है। सो गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, name the water soluble vitamins. वो कौन से विटामिन्स होते हैं जो वाटर सॉल्युबल होते हैं? तो राइट आंसर है इसका option C, vitamin B and vitamin C. Vitamin B और विटामिन सी जो होते हैं ये वाटर सॉल्युबल होते हैं। तो गाइज आपको पता होना चाहिए कि जो विटामिन वर्ड आया है यहाँ इसकी खोज किसने करी थी, तो सी फंक ने डिस्कवर किया था विटामिन्स को। विटामिन्स की मेनली टू टाइप्स होती हैं, एक वाटर सॉल्युबल विटामिन्स और दूसरे fat soluble vitamins. Water soluble vitamins कौन से होते हैं, तो आपको याद रखना है वर्ड बी एंड सी, यानी जो विटामिन बी और विटामिन सी होते हैं ये वाटर सॉल्युबल होते हैं। और अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि फैट सॉल्युबल विटामिन कौन से होते हैं, तो गाइज आपने एक वर्ड याद रखना है, कीड़ा। It means के जो विटामिन के है, विटामिन ई है, विटामिन डी है और विटामिन ए है, ये चार विटामिन फैट सॉल्युबल होते हैं और विटामिन बी एंड सी जो है ये वाटर सॉल्युबल होते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारे पास, the image found by a dash mirror is generally real and inverted. Right answer है option C, concave mirror. Concave mirror में इमेज की फॉर्मेशन रियल एंड इन्वर्टेड होती है। गाइज आपको एक बात हमेशा याद रखनी है कि जो मिरर होते हैं वो दो टाइप्स के होते हैं, एक होता है कनकेव मिरर और दूसरा होता है कन्वेक्स मिरर। मैंने आपको अभी बताया कि जो कनकेव मिरर होता है इसमें इमेज की फॉर्मेशन रियल एंड इन्वर्टेड होती है। अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि कन्वेक्स मिरर में इमेज की फॉर्मेशन कैसी होती है तो आपका आंसर होगा वर्चुअल एंड इरेक्ट। एक और क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है कि जो शेविंग मिरर होता है इसमें किस मिरर का यूज होता है, तो आपका आंसर होगा शेविंग मिरर में कनकेव मिरर का यूज होता है। इसलिए जो शेविंग मिरर में जो इमेज शो होती है वो रियल और इन्वर्टेड होती है। गाइज क्वेश्चन नंबर फोर है हमारे पास, atoms having the same number of neutrons but different mass number are called. तो राइट आंसर है इसका ऑप्शन सी आइसोटोन्स। आइसोटोन्स वो एटम्स होते हैं जिन जिनमें सेम नंबर ऑफ न्यूट्रॉन होते हैं बट उनका जो मास नंबर है वो डिफरेंट होता है, ये आपने याद रखना है। इसके अलावा एक और होता है आइसोटोप्स। आइसोटोप्स का भी आपको पता होना चाहिए इसकी डेफिनेशन का। Atoms of an element having same atomic number but different mass number. Jin elements का एटॉमिक नंबर सेम होता है और मास नंबर डिफरेंट होता है उन्हें आइसोटोप कहा जाता है। इसके अलावा एक और है जिसे आइसोबार कहते हैं। आइसोबार जो है ये आइसोटोप्स का उल्टा है, यानी इसका जो एटॉमिक नंबर है वो डिफरेंट होता है बट जो मास नंबर है वो सेम होता है। और थर्ड वाला जो मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ा दिया आइसोटोन्स। आइसोटोन्स में सेम नंबर ऑफ न्यूट्रॉन होते हैं बट डिफरेंट मास नंबर होता है। सो गाइज ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, ये तीनों डेफिनेशंस आपको याद होनी चाहिए, ये बहुत बार एग्जाम में ये क्वेश्चन रिपीट हो चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, what is the escape velocity of earth. Earth का जो एस्केप वेलोसिटी है वो कितना होता है? राइट आंसर है option C eleven point two kilometre per second. eleven point two kilometre per second जो है ये अर्थ का एस्केप वेलोसिटी होता है। तो गाइस अगर हम बात करें एस्केप वेलोसिटी की, तो एस्केप वेलोसिटी वो वेलोसिटी होती है अगर हम इस वेलोसिटी से किसी भी ऑब्जेक्ट को स्पेस में भेजेंगे तो वो कभी अर्थ पर वापस नहीं आएगा। और डेफिनेशन में भी मैंने यही लिखा है। गाइज अगर आपको मेरा पढ़ाया हुआ समझ में आ रहा है, वीडियो अच्छा लग रहा है, कंटेंट पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, when a barometer reading dip suddenly it is an indication of dash. Right answer है इसका ऑप्शन सी स्टॉर्म। क्वेश्चन ये कह रहा है कि जो बैरोमीटर होता है, सबसे पहले मैं आपको बता दूं बैरोमीटर क्या होता है। बैरोमीटर एक साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट है, इसका बेसिकली यूज होता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मेजर करने के लिए। अब क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि अगर बैरोमीटर की रीडिंग सडनली नीचे को आए तो वो किस चीज का इंडिकेशन है। तो सही आंसर है इसका ऑप्शन सी स्टॉर्म का, यानी तूफान आने का इंडिकेशन इंडिकेट कर रहा है बैरोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, name the scientist who discovered the phenomena of radioactivity. किस साइंटिस्ट ने रेडियो एक्टिविटी फिनोमेना को डिस्कवर किया था? राइट आंसर है इसका option D Henri Becquerel. Henri Becquerel जो साइंटिस्ट हैं इन्होंने रेडियो एक्टिविटी के फिनोमेना को डिस्कवर किया था। गाइस यहाँ पर एक वर्ड आया है रेडियो एक्टिविटी, तो आपको पता होना चाहिए कि रेडियो एक्टिविटी क्या होता है। रेडियो एक्टिविटी एक स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है, इसमें जो इमिशन होते हैं अल्फा पार्टिकल, बीटा पार्टिकल और गामा पार्टिकल के होते हैं, और इस फिनोमेना को हेनरी बेक्यूरल ने डिस्कवर किया था। और अगर आपसे एग्जाम में ये पूछा जाए कि रेडियो एक्टिविटी की एस आई यूनिट क्या होती है, तो फ्रेंड्स जो बेक्यूरल है ये रेडियो एक्टिविटी की एस आई यूनिट होती है, ये आपने याद रखना है। और नॉन एस आई यूनिट जो होता है वो क्यूरी होता है। दोनों क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं। अगर एस आई यूनिट पूछा गया हो तो बेक्यूरल है, अगर नॉन एस आई यूनिट पूछा गया हो तो क्यूरी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which law of Newton's define inertia. Newton का वो कौन सा लॉ है जिसने इनर्शिया को डिफाइन किया है? राइट आंसर है option A, Newton first law. Newton का जो फर्स्ट लॉ है इसने डिफाइन किया है इनर्शिया को। ये भी आपको याद रखना है, मगर आपको पता होना चाहिए कि न्यूटन जो साइंटिस्ट हैं उन्होंने मोशंस के तीन लॉ दिए हैं। एक है Newton first law, Newton second law और न्यूटन थर्ड लॉ। और न्यूटन फर्स्ट लॉ जो है वो इनर्शिया के बारे में बताता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, the total change of momentum is called. तो राइट आंसर है इसका option B, impulse. Total change of momentum जो होता है इसे हम इंपल्स कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, when the lift is at rest or in uniform motion then the apparent weight is. So guys right answer है इसका option B, equal to the real weight of body. Question को समझते हैं। क्वेश्चन में ये कह रहा है कि अगर लिफ्ट जो है अगर रेस्ट पोजीशन पर है या यूनिफॉर्म मोशन पर चल रहा है तो जो अपीरेंट वेट है वो क्या होगा। तो आंसर है इसका इक्वल होगा रियल वेट ऑफ बॉडी के। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, what is the S I unit of luminous intensity. Luminous intensity की एस आई यूनिट क्या होती है? राइट आंसर है इसका ऑप्शन सी, कैंडेला। तो गाइस कैंडेला जो है ये एस आई यूनिट होता है लुमिनियस इंटेंसिटी का। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में मैं आपको बीस मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवाने वाला हूं बिल्कुल डिटेल में, और उसके बाद उन बीस क्वेश्चंस का रिवीजन भी। सभी क्वेश्चन आपको वीडियो के अंदर ही हमेशा के लिए याद होने वाले हैं, वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। और गाइस अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दें। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, Optical fiber mainly used in communication is based on which principle? So guys right answer है इसका option D, total internal reflection. Fibre optic जो कि हम कम्युनिकेशन में यूज करते हैं ये टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन प्रिंसिपल पर वर्क करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, what is the correct relation between frequency and time period. Frequency और टाइम पीरियड में करेक्ट रिलेशन क्या होता है? राइट आंसर है इसका ऑप्शन बी, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। सो गाइस फ्रीक्वेंसी जो है इसको हम एफ से लिखते हैं और जो टाइम पीरियड है इसको हम टी से लिखते हैं। तो हमारा आंसर क्या हुआ कि जो फ्रीक्वेंसी होता है और जो टाइम पीरियड होता है ये आपस में इनवर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं और इसको हम लिखेंगे F is equal to one by T. यहाँ F जो है ये फ्रीक्वेंसी है और T जो है ये टाइम है। यहाँ पर दोनों आपस में इनवर्सली प्रोपोर्शनल हुए, F is equal to one by T। ये भी आपने याद रखना है, एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, a body that absorbs all the radiations falling on it is called a dash. तो राइट आंसर है इसका option B, black body. Black body वो बॉडी होती है इस पर जितनी भी रेडिएशंस आती हैं ये उन सब रेडिएशंस को अब्जॉर्ब कर लेता है। सो गाइज मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। आप सबने कभी ना कभी एक्सपीरियंस किया होगा कि जो ब्लैक क्लॉथ्स होते हैं, अगर आपने गर्मी के मौसम में कभी ब्लैक क्लॉथ्स पहने हैं तो आपको याद होगा कि आपको बहुत ज्यादा गर्मी लगती है। इसका रीजन यही है कि जो ब्लैक बॉडी है वो सभी रेडिएशंस को अपने अंदर अब्जॉर्ब कर लेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, the resistance of an ideal ammeter is. तो गाइज काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। राइट आंसर है इसका ऑप्शन बी, जीरो। रेजिस्टेंस जो होता है आइडियल मीटर का वो जीरो होता है। तो गाइज यहाँ पर वर्ड आया है रेजिस्टेंस, तो रेजिस्टेंस का सिंबल होता है इस तरह का कुछ, और इसका जो एस आई यूनिट होता है वो ओम होता है। अब बात करते हैं इसकी डेफिनेशन की। तो डेफिनेशन को ध्यान से समझना। Resistance is A opposition caused when electric current is flowing. जब भी इलेक्ट्रिक करंट फ्लो करता है उसमें जो भी ओपोजिशन क्रिएट होता है उसको हम रेजिस्टेंस बोलते हैं। अब बात करते हैं एमीटर की। एमीटर एक तरह का इलेक्ट्रिकल डिवाइस है जिसका हम यूज करते हैं to measure electric current. Electric current को मेजर करने के लिए हम यूज करते हैं एमीटर का। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, elements which possess the property of both metal and non metal is called. Right answer है इसका ऑप्शन सी, मेटलॉइड्स। क्वेश्चन में पूछा गया है कि ऐसे एलिमेंट्स जो मेटल और नॉन मेटल दोनों की प्रॉपर्टी शो करते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, तो उनको हम बोलते हैं मेटलॉइड्स। तो गाइज आपको पता होना चाहिए कि जो हमारा पीरियोडिक टेबल है उसमें टोटल एट मेटलॉइड्स हैं जो कि प्रॉपर्टी शो करते हैं मेटल की भी और नॉन मेटल की भी। फॉर एग्जांपल हमारे पास बोरान है, सिलिकॉन है, जर्मेनियम है, तो टोटल कुल मिला के ये आठ होते हैं, ये भी आपने याद रखना है। सो गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, relative charge on neutron is. Relative charge जो न्यूट्रॉन पर है वो जीरो होता है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। ऊपर मैंने आपको क्वेश्चन में कराया था कि जो प्लस का चार्ज होता है यानी कि पॉजिटिव चार्ज होता है वो होता है प्रोटॉन पर, और जो माइनस का चार्ज होता है यानी कि नेगेटिव चार्ज वो होता है इलेक्ट्रॉन पर, और न्यूट्रॉन पर जो कोई भी चार्ज नहीं होता, जीरो होता है, ये न्यूट्रल होता है। सो गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, the number of protons और electrons of an atom of the element is called the dash of the element. So the right answer is option A, atomic number. Question ये कह रहा है कि नंबर ऑफ प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन जो होते हैं किसी भी एलिमेंट में वो क्या होते हैं, तो आपका आंसर है एटॉमिक नंबर होते हैं, और एटॉमिक नंबर को हम कैपिटल Z से डिनोट करते हैं, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, what is the P H of pure water. Pure water का जो पी एच होता है वो कितना होता है, तो राइट आंसर है इसका option C seven point zero. Seven जो है ये पी एच होता है प्योर वाटर का। बात यहाँ पर पी एच की हो रही है तो आपको पता होना चाहिए कि पी एच का फुल फॉर्म क्या होता है। तो गाइस पी एच का फुल फॉर्म होता है पावर ऑफ हाइड्रोजन, पावर या पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन। ये बेसिकली एक तरह का इंडिकेटर होता है, इससे हम ये पता करते हैं कि आ, कोई भी हमारे पास जो एक्वस सोल्यूशन है इसका जो नेचर है वो कैसा होगा, वो एसिडिक होगा, बेसिक होगा या न्यूट्रल होगा, ये हम पता करते हैं पी एच से। और गाइस पी एच का जो इंडिकेटर होता है उसमें जो नंबर होता है वो होता है जीरो से फोर्टीन तक। ये भी एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, आपको पता होना चाहिए। और गाइस यहाँ पे मैं एक और एडिशनल इन्फॉर्मेशन आपको दे देता हूँ, जो ह्यूमन ब्लड होता है इसका जो पी एच होता है वो सेवन पॉइंट फोर होता है, ये भी आपने याद रखना है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, कंप्लीट the below reaction. नीचे जो रिएक्शन है इसे हमने कंप्लीट करना है। तो हमारा क्वेश्चन क्या है, N A O H plus H C L gives out X। हमें ये X find करना है, तो क्या होगा, plus H two O. Reaction है हमारे पास N A O H मतलब sodium hydroxide plus H C L मतलब hydrochloric acid gives out X। ये X find करना है और साथ में वाटर आ रहा है। तो गाइज ये जो X है ना, यहाँ पर आएगा option C N A C L यानी सोडियम क्लोराइड। सोडियम क्लोराइड बोलो या आप इसको ऑर्डिनरी साल्ट भी बोल सकते हो। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा गया है तो आपने याद रखना है। सो गाइज ये थे टोटल ट्वेंटी क्वेश्चन। एक बार जल्दी से हम इन ट्वेंटी क्वेश्चंस का रिवीजन भी कर लेते हैं।
क्योंकि जीके को याद करने का सबसे बेस्ट जो तरीका है वो होता है साथ में उसकी रिवीजन भी की जाए। तो क्वेश्चन नंबर वन है हमारे पास, name the scientist who discovered neutron. Neutron की खोज किसने करी थी? तो राइट आंसर है इसका चैडविक। चैडविक ने डिस्कवर किया था न्यूट्रॉन को। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, name the water soluble vitamins. Water soluble vitamins कौन से होते हैं? तो इसका आंसर था विटामिन बी एंड सी। और मैंने आपको बताया था कि फैट सॉल्युबल जो है वो होते हैं विटामिन के, ई, डी और ए, जो है ये फैट सॉल्युबल होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, the image found by a dash mirror is generally real and inverted. तो राइट आंसर है इसका कनकेव मिरर में जो इमेज बनती है वो रियल और इन्वर्टेड होती है। और मैंने आपको बताया था कि कन्वेक्स मिरर में जो इमेज बनती है वो वर्चुअल और इरेक्ट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, atom having the same number of neutron but different mass number are called. तो उनको आइसोटोन्स बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, what is the escape velocity of earth. तो ग्यारह पॉइंट दो किलोमीटर पर स्क्वायर जो होती है वो एस्केप वेलोसिटी होती है अर्थ की। तो यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि एस्केप वेलोसिटी उस वेलोसिटी को कहते हैं कि जिस वेलोसिटी से हम किसी भी चीज को स्पेस में भेजें और वो वापस अर्थ पे ना आए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, when a barometer reading dip suddenly it is an indication of dash. तो स्टॉर्म का इंडिकेशन करता है जब भी कोई बैरोमीटर की जो रीडिंग है वो डाउन होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, name the scientist who discovered the phenomena of radioactivity. तो हेनरी बेकरेल ने रेडियो एक्टिविटी फिनोमेना को डिस्कवर किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which law of Newton defines inertia. तो न्यूटन का फर्स्ट लॉ है जो है ये इनर्शिया को डिफाइन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, the total change of momentum is called. तो उसको इंपल्स कहते हैं टोटल चेंज ऑफ मोमेंटम को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when the lift is at rest or in uniform motion then the apparent weight is. तो जो अपीरेंट वेट होता है वो इक्वल होता है रियल वेट ऑफ बॉडी के। What is the S I unit of luminous intensity. Luminous intensity का जो एस आई यूनिट है वो कैंडेला होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, optical fibre mainly used in communication is based on which principle. तो ये टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन प्रिंसिपल पे बेस्ड होता है ऑप्टिकल फाइबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the correct relation between frequency and time period. तो ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। मैंने आपको बताया था कि फ्रीक्वेंसी को हम एफ से डिनोट करते हैं, टाइम को टी से, तो F is equal to one by T होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, a body that absorbs all the radiation falling on it is called. तो ब्लैक बॉडी होती है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, the resistance of an ideal ammeter is zero होता है। आइडियल एमीटर का रेजिस्टेंस आइडियल एमीटर का जीरो होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, element which possess the property of metal and non metal is called. तो मेटलॉइड्स होते हैं। मैंने आपको बताया था कि टोटल एट मेटलॉइड्स होते हैं हमारे पीरियोडिक टेबल के अंदर, जैसे बोरान, सिलिकॉन, जर्मेनियम, कुल मिला के ये आठ होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, relative charge on neutron is. तो जीरो होता है। मैंने आपको बताया था कि प्रोटॉन पे पॉजिटिव होता है और इलेक्ट्रॉन पे नेगेटिव होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, the number of proton और electron of an atom of the element is called the dash of the element. तो एटॉमिक नंबर होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, what is the P H of pure water. तो प्योर वाटर का जो पीएच होता है, पावर ऑफ हाइड्रोजन बोलते हैं पीएच को हम, तो वो सेवन पॉइंट जीरो होता है। तो यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि ब्लड का जो पीएच होता है वो सेवन पॉइंट फोर होता है। लास्ट क्वेश्चन है हमारे पास, complete the below reaction, N A O H plus H C L gives out X।
plus H two O. तो X की जगह आएगा एन ए सी एल यानी कि सोडियम क्लोराइड। इसको आप ऑर्डिनरी साल्ट भी बोल सकते हो। तो गाइस अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो।
So guys question number one है हमारे पास, what is the full form of word S I. जो वर्ड एस I है इसका फुल फॉर्म क्या है? तो जो वर्ड एस I है ये फ्रेंच वर्ड से डिराइव्ड हुआ है और इसका फुल फॉर्म है सिस्टम इंटरनेशनल डी यूनिट्स। और अगर हम इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करें तो ये बनता है international systems of units. So guys question number two है हमारे पास, how many base units in S I system. S I system में कुल कितने बेस यूनिट्स हैं? तो कुल मिलाकर सेवन बेस यूनिट हैं एस I system में। और गाइस मैं आपको इन सात यूनिट्स के नाम भी बताता हूँ। नंबर वन पे है लेंथ, सेकंड है मास, थर्ड है टाइम, फोर्थ है टेम्परेचर, फिफ्थ है इलेक्ट्रिक करंट, सिक्स्थ है लुमिनस इंटेंसिटी और सेवंथ है amount of substance. So guys question number third है हमारे पास, what is the S I unit of length. Length का एस I unit क्या होता है? तो मीटर जो है ये एस I unit होता है लेंथ का और इसको हम स्मॉल एम से डिनोट करते हैं, स्मॉल एम इसका सिंबल है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, what is the S I unit of mass. Mass का एस I unit क्या होता है? तो इसका आंसर है किलोग्राम और किलोग्राम का सिंबल जो है वो स्मॉल केजी से हम इसको डिनोट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है हमारे पास, what is the S I unit of time. Time का एस I unit क्या होता है? तो राइट आंसर है इसका सेकंड्स और सेकंड्स का जो सिंबल है वो स्मॉल एस होता है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, what is the S I unit of temperature. Temperature का एस I unit क्या होता है? तो आंसर है इसका केल्विन और इसका जो सिंबल है इसको हम कैपिटल के से डिनोट करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारे पास, what is the S I unit of electric current. Electric current का एस I unit क्या होता है? तो आंसर है इसका एम्पियर। एम्पियर इलेक्ट्रिक करंट का एस I unit होता है और एम्पियर का सिंबल होता है capital A. So guys question number eight है हमारे पास, what is the S I unit of luminous intensity. Luminous intensity का एस I unit क्या होता है? तो गाइस राइट आंसर है इसका कैंडेला। कैंडेला जो है ये लुमिनस इंटेंसिटी का एस I unit होता है और इसको हम स्मॉल सी डी से डिनोट करते हैं। So guys question number nine है हमारे पास, what is the S I unit of amount of substance. Amount of substance का एस I unit क्या होता है? तो आंसर है इसका मोल। जो मोल है ये एस I unit होता है अमाउंट ऑफ सब्सटेंस का और इसका जो सिंबल होता है उसको हम एम ओ एल से डिनोट करते हैं। तो गाइस क्वेश्चन नंबर टेन है हमारे पास, what is the S I unit of astronomical distance. Astronomical distance का एस I unit क्या होता है? तो गाइस आंसर है इसका पार्सेक। पार्सेक जो है एस्ट्रोनॉमिकल डिस्टेंस का एस I unit होता है। सो गाइस ये सभी क्वेश्चन जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ ये सभी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मोस्ट इंपॉर्टेंट मैं इन सब क्वेश्चन को इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ये क्वेश्चंस बहुत बार एग्जाम में रिपीट हुए हैं और मैं सारे सिलेक्टेड क्वेश्चन लेकर आया हूँ आपके लिए इस वीडियो में। So guys question number eleven है हमारे पास, light year is the unit of which quantity. Light year किस क्वांटिटी का यूनिट होता है? तो आंसर है इसका डिस्टेंस। डिस्टेंस का यूनिट होता है light year. So guys question number twelve है हमारे पास, what is the unit of heat. Heat का यूनिट क्या है? आंसर है इसका जोल। जोल हीट का यूनिट है। So guys question number thirteen है हमारे पास, what is the unit of resistance. ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है, रेजिस्टेंस का यूनिट क्या होता है? तो आंसर है इसका ओम। ओम यूनिट होता है रेजिस्टेंस का। सो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है हमारे पास, what is the unit of specific resistivity. Specific resistivity की एस आई यूनिट क्या होती है? तो आंसर है इसका ओम मीटर। ओम मीटर जो है ये स्पेसिफिक रेजिस्टिविटी की एस आई यूनिट होती है। So guys question number fifteen है हमारे पास, what is the unit of work. Work की यूनिट क्या होती है? तो जूल जो है ये वर्क की यूनिट होती है। So guys question number sixteen है हमारे पास, what is the unit of force. Force की यूनिट क्या होती है? तो न्यूटन जो है ये फोर्स की यूनिट होती है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है हमारे पास, what is the unit of pressure. Pressure की यूनिट क्या होती है? तो जो पास्कल है ये प्रेशर की यूनिट होती है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, what is the unit of intensity of sound. Intensity of sound को मेजर करने के लिए किस यूनिट का यूज होता है? तो आंसर है इसका डेसिबल। डेसिबल का यूज होता है इंटेंसिटी ऑफ साउंड को मेजर करने के लिए। सो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है हमारे पास, what is the unit of power of lens. Power of lens की यूनिट क्या है? तो गाइस राइट आंसर है इसका डायोप्टर। डायोप्टर जो है ये पावर ऑफ लेंस का यूनिट होता है। डायोप्टर की मदद से हम लेंस की पावर को मेजर करते हैं। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, what is the unit of magnetic flux. Magnetic flux की यूनिट क्या होती है? तो आंसर है इसका वेबर। वेबर जो है ये मैग्नेटिक फ्लक्स की यूनिट होती है। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, what is the unit of magnetic field. Magnetic field की यूनिट क्या होती है? तो आंसर है इसका टेस्ला। तो टेस्ला जो है ये मैग्नेटिक फील्ड की यूनिट होती है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है हमारे पास, what is the unit of power. Power की यूनिट क्या होती है? तो आंसर है इसका वाट। वाट जो है ये पावर की यूनिट होती है। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में रिपीट हो चुका है, what is the unit to measure depth of sea. समुद्र की गहराई को मापने के लिए किस यूनिट का इस्तेमाल होता है? तो आंसर है इसका फेथम। तो फेथम का यूज होता है समुद्र की गहराई को मापने के लिए। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, what is the unit of electric charge. Electric charge की यूनिट क्या होती है? तो आंसर है इसका कूलम। कूलम जो है ये इलेक्ट्रिक चार्ज की यूनिट होती है। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, what is the unit of frequency. Frequency की यूनिट क्या होती है? तो आंसर है इसका हर्ट्ज। हर्ट्ज जो है ये फ्रीक्वेंसी की यूनिट होती है। तो गाइस क्वेश्चन नंबर छब्बीस है हमारे पास, what is the unit of radioactivity. Radioactivity की यूनिट क्या है? तो आंसर है इसका बैकुरल। बैकुरल जो है ये रेडियो एक्टिविटी की यूनिट होती है। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, what is the unit of illuminance. Illuminance की यूनिट क्या होती है? तो आंसर है इसका lux. So guys next question है हमारे पास, what is the unit of capacitance. Capacitance की यूनिट क्या होती है? तो गाइस आंसर है इसका फैराड। फैराड जो है ये कैपेसिटेंस की एस आई यूनिट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, what is the unit of luminous flux. Luminous flux की यूनिट क्या होती है? तो आंसर है इसका लूमन। लूमन जो है ये लुमिनस फ्लक्स की यूनिट होती है और इसको हम स्मॉल एल एम से डिनोट करते हैं। गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, what is the unit of inductance. Inductance की यूनिट क्या होती है? तो आंसर है इसका हेनरी। हेनरी जो है ये इंडक्टेंस की यूनिट होती है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है हमारे पास, what is the unit of magnetic flux density. Magnetic flux density की यूनिट क्या होती है? तो आंसर है इसका tesla. Question number thirty two है हमारे पास, what is the unit to measure plane angle. Plane angle को मेजर करने के लिए किस यूनिट का यूज होता है? तो आंसर है इसका रेडियन। तो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, what is the unit used to measure solid angle. Solid angle को मेजर करने के लिए किस यूनिट का यूज होता है? तो आंसर है इसका स्टीरेडियन। स्टीरेडियन का यूज होता है सॉलिड एंगल को मेजर करने के लिए। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, what is the unit of electrical conductance. Electrical conduct electrical conductance की यूनिट क्या होती है? तो आंसर है इसका साइमंस। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, what is the unit of stress. Stress की यूनिट क्या होती है? तो आंसर है इसका पास्कल। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, what is the unit of viscosity. Viscosity की यूनिट क्या होती है? तो आंसर है इसका पॉइज। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, what is the unit of atmospheric pressure. Atmospheric pressure को मेजर करने के लिए किस यूनिट का यूज होता है? तो आंसर है इसका बार। बार का यूज होता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मेजर करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, what is the unit of navigation. Navigation का यूनिट क्या होता है? तो आंसर है इसका nautical mile. So guys next question है हमारे पास, what is the unit of area. Area का यूनिट क्या होता है? तो आंसर है इसका metre square. So guys next question है हमारे पास, what is the unit of volume. Volume की यूनिट क्या होती है? तो आंसर है इसका क्यूबिक मीटर। क्यूबिक मीटर जो है ये वॉल्यूम की यूनिट होती है। So guys question number forty one है हमारे पास, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स की यूनिट क्या होती है, जिसे हम ई एम एफ भी बोलते हैं। तो ई एम एफ की यूनिट होती है वोल्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, what is the unit of velocity. Velocity की यूनिट क्या होती है? तो मीटर पर सेकंड यूनिट जो है ये वेलोसिटी की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है forty three, what is the unit of impulse. Impulse की यूनिट क्या होती है? तो आंसर है इसका न्यूटन सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, what is the unit of angular velocity. Angular velocity की यूनिट क्या होती है? तो आंसर है इसका radian per second. Next question है हमारे पास, what is the unit of surface tension. Surface tension की यूनिट क्या होती है? तो आंसर है इसका newton per metre. Newton per metre जो है ये सरफेस टेंशन की यूनिट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, what is the unit of temperature. Temperature की यूनिट क्या होती है? तो आंसर है इसका सेल्सियस। अगर हम बात करें एस आई यूनिट की, जो हमने क्वेश्चन नंबर सिक्स में पढ़ा था, तो एस आई यूनिट होती है kelvin. So guys question number forty seven है हमारे पास, what is the full form of system C G S. Most important question है, बहुत बार एग्जाम में आ चुका है। ऊपर मैंने आपको एस आई सिस्टम का फुल फॉर्म बताया था, अब यहाँ पर आया है सी जी एस सिस्टम का। सी जी एस सिस्टम का फुल फॉर्म होता है, सी का मतलब होता है सेंटीमीटर, जी का मतलब होता है ग्राम और एस का मतलब होता है सेकंड्स। और जो सेंटीमीटर होता है ये लेंथ को बताता है, और जो ग्राम होता है ये मास को बताता है, और जो सेकंड्स होता है ये टाइम को बताता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, what is the full form of system F P S. ऊपर मैंने आपको एस आई पढ़ाया, उसके बाद मैंने आपको सी जी एस पढ़ाया और अब यहाँ पे आया है एफ पी एस। तो गाइस एफ पी एस का मतलब होता है एफ, सो गाइस एफ का मतलब होता है फुट और
जो कि लेंथ को बताता है, पी का मतलब होता है पौंड जो कि मास को बताता है, और एस का मतलब होता है सेकंड जो कि टाइम को बताता है। तो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, what is the full form of system M K S. तो एम के एस का फुल फॉर्म होता है, एम का मतलब होता है मीटर जो कि लेंथ को बताता है, के का मतलब होता है किलोग्राम जो मास को बताता है, और एस का मतलब होता है सेकंड जो कि टाइम को बताता है। तो गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, nuclear sizes are expressed in which unit. जो न्यूक्लियर साइजेस होते हैं वो किस यूनिट में एक्सप्रेस किए जाते हैं? तो आंसर है इसका फर्मी, फर्मी में एक्सप्रेस किए जाते हैं न्यूक्लियर साइजेस।